मित्रों स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में दोस्तों मैं हूँ आस्रोलोजों सुने शास्ट्री और आप देख रहे हैं जो तिस्ते सम्बंदित कुछ विशेश और एडिशनल जान का रहे हैं मेरे मित्रों मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से महराज राहू के बारे में राहू सभी की कुण्लियों में विराजवान होते हैं तो किसी को शुबफल प्रदान करते हैं तो किसी को अशुबफल प्रदान करते हैं दोस्तों तो इसी प्रकार से हमारी आपकी समस्त प्राणियों की कुन्ली में राहू बैट करके अपने शुब किसी को शुब फल देता है तो किसी को अशुब देता है किसी को शरीर की पीडा प्रतान करता है किसी को चरित्र में दाग लगा देता है किसी को कुसंग दे करके उसके में सब कुछ होने के बावजूद भी ये दुख हरदे में दे देता है और किसी को तो सब कुछ होने पर भी जीवन में इतना भटकाओ इतनी अस्तिरता दे देता है कि समस्त सुक साधन होने के बावजूद भी वो अपनी जिन्दगी बहतर और अच्छी से नहीं जी पाता है कहते हैं या फिर कह सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति पैसा दुनिया के लिए कमाता है कही लोग करोड़ो पती अर्वो पैसा कमा रहे हैं अंदा धुन और देखिए उस पैसे को कमाने के लिए भी कभी भी जब व्यक्ति जरुवत से ज़्यादा पैसा कमाता है तो उसके लिए कुछ ना कुछ ऐसे काम जरूर करता है जो पाप में होते हैं असत्य होते हैं जिसमें बिजनस सिपा होता है तो ऐसे जो भी काम होते हैं तो उसमें वो उतने ही पाप भी कमा रहा होता है जितने वो करोड़ो अर्वो रुपे कमा रहा होता है तो दोस्तों इतना पैसा कमा करके साथ में असल में पाप ही कमा रहा है क्योंकि पैसा तो खा नहीं पाएगा क्योंकि आज स्थिरता राहू दे रहा है कुछ गरह दे रहे हैं तो जीवन में जो है खा नहीं पाता बिमारियां लग जाती है दुनिया वर का पैसा है उसको डाले कहां तो इस तरीके से अब बताएए ऐसे भी पैसे कमा के फैदा क्या है लेकिन पाप तो बाईयों संग जाएंगे पाप का तो हिसाब होगा चाहे प्रॉपर्टी का पैसे का हिसाब हो या ना हो लेकिन उसका हिसाब तो होगा उसके तो भोग भोग नहीं पड़ेंगे, पैसे चाये कोई भी खाए, लेकिन जिस तरीके से और जिस पाप को करके, या सुक पुण्य को करके, यह जो पैसे कमाए हैं, काम किया है, उसका सुख तो आपको ही भोगना पड़ेगा, उसी भीकति को भोगना पड़ेगा, जिसने सब इकटे किये तो ऐसी भी situation round create कर देता है कि कमाता कोई है मौज कोई लेता है और जो कमाता है वो जो है गरम पानी में टोस्ट विगा विगा के खा रहा है उसको रोटी भी नसीब नहीं है डॉक्टर ने कहा है कि गरम पानी के अलावा यदि टोस्ट ये रोटी सबजी में भी डुबाई चाई में भी डुबाई तो BP pressure sugar liver इतना हाई हो जाएगा कि on the spot death भी हो सकती है तो महाराज क्या करे करना क्या कुछ नहीं है आपको बस जो टोस्ट है वो तीन टाइम से ज़्यादा खाना नहीं है वो भी गरम पानी में भीगा के खाना है क्योंकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तो करोडो और वो खर्बो जो दुनिया की संपदा जी सकता था दुनिया के समस्त वैवव सुख प्राप्त कर सकता था वो गरम पानी में टोस्ट भीगा के खा रहा है ऐसे गल्ती मत करना थोड़ा हो इसलिए मैं कहता हूँ कि पहला धन स्वस्त काया अपने क्वाय काया को स्वस्त रखो जित्रा दिया है उतने में संतोस करो परमात्मा का बुरे काम मत करो शांती से करो तो राहू भी आपको शुफल देगा और भगवान भी तो इसलिए दोस्तो राहू के जबरदस्त ऐसे तीन शुफल है जो हर व्यक्ति को मिलते ही मिलते हैं राहू कुर्ली में अच्छा हो तो भी मिलेंगे राहू कुर्ली में खराब स्थिती में हो तो भी मिलेंगे दोनों ही situation में मिलेंगे आपको तो दिल थाम के और बड़ी ध्यान पूरवक सुनिए इन सुखों को समझ नहीं किया हो शकता है यदि आपने दिमाग में डाल लिए तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ और ये सुखों जब आप सोचेंगे इनके बारे में तो एक बहुत बड़ी बात है पहला सुख है राहु का कि हमेशा राहु व्यक्ति को आजाद कर देता है आवाद कर देता है अब आजाद और आवाद को आप बोलेंगे कि ये क्या सुख हुआ लेकिन दोस्तों मानों कि कोई व्यक्ति अगर कई टाइम से जो है वो फसा पड़ा है ऐसी जंजाल में फसा पड़ा है या फिर कई ऐसे कारागार में फसा पड़ा है या कुछ ऐसे कुसंग लोगों के साथ में कर रहा है तो उस स्थिति में वो सालों से सोच रहा है कि मैं अगर छूट जाता, मेरी स्थिरता न रहती, अज स्थिरता हो जाती संजार में टिक नहीं पाता, एक जगा पर नहीं टिक पाता तो भैया भी नहीं होता, फसा नहीं होता, गुमरा होता तो उसी प्रकार से ऐसा कोई कहीं ऐसे फस गया है बंद गया है उस situation में यदि राहू की कोई अंतरदशा प्रत्यांतरदशा सुक्ष्ण प्राण महादशा यदि कैसी भी create हो जाती है आ जाती है तो उस समय वो आवाद और आजाद राहू बना ही देता है ऐसे कारण बनाएग अपनी दिशा में कि उस व्यक्ति को अस्थिर कर देगा जिस जगा पे है उस जगा से उसको जगा चेंज करनी पड़ेगी और आजाद मुक्त कर देता है दोनों ही situation में आप देखना भटकाओ अस्थिरता देदेगा तो पहला मुझे ये सबसे अच्छा गुन लगा उस स्थिती में जब उस पर चलेगा तो व्यक्ति आजाद मुक्त हो जाएगा और कहीं न कहीं वो बटकते हुए अपने लोगों अपने परिवार अपने व्यक्तियों के पास में पहुँची जाएगा दूसरा बहुत बड़ा अच्छा गुण रहू का जो है वो इस प्रकार से है कि व्यक्ति को हर मामले में और अपने जीवन में सक्षम बना देता है उसके अंदर वो गुण दे देता है ये रहू की रहू का प्रवाव है दोस्तों रहू खराब हो अच्छा हो कुणली में दोनों ही सिच्विशन में में कहूंगा कि रहू जब व्यक्ति के जीवन में आता है तो बहुत सारे ऐसी चीजें सिखा देता है बहुत सारे ऐसे गुण दे देता है दुनिया की चाला की दुनिया की अस्तिरता दुनिया के तमाम गुण तमाम आदते अच्छी बुरी सब सिखा देता है क्योंकि जो पहले व्याला जो मैंने आपको बताया अस्तिरता यानि कि भटकाओ बटकाओ जब जीवर में आता है तो आदमी बटकता है और जब तक आदमी बटकेगा नहीं तब तक उसको गली-गली का मौले का देश-देश का मतलब गली-गली का उसको नौलिज नहीं होगा आदमी-आदमी का हर औरत हर आदमी हर एक दूसरी आदमी को जानेगा हर एक दूसरी कंट्री में घूमेगा हर एक दूसरी गली में घूमेगा हर एक घाट घाट का पानी पिएगा तो दोस्तो यह तो सफल होने के राज है कि जो विक्ति सफल होते हैं वो समाज में और उनके जीवन में चलने की शमता बहुत होती है बहुत घूमते हैं बहुत परकते हैं बहुत पढ़ते हैं तभी तो सफल हो पाते हैं क्योंकि राजा वही सफल होता है जो प्रजा के बीच में जाकर के हर एक एक आदमी की बात सुनता है हर गली महले की हर समधाई की बात सुनता, तब उज़े समझ में आता है कि प्रजा को सुखी कैसे रखना है नेता लोग होते हैं न, वोटिंग के टाइम पे या फिर बीच वीच में जो अच्छे नेता होते हैं बिना वोटिंग टाइम के भी प्रजा के बीच में गोलते रहते हैं क्यों, क्योंकि उadow चोटे तरीके से जनरल तOR पर समझ में आसके हैं कि लोगों को कोई परिशानी यदि है तो कौन सी है और कैसे लोग प्रभावित हो सकते हैं कैसे लोग सुखी हो सकते हैं तो ऐसे नेताओं को सैल्यूट है लेकिन बहुत कम होते हैं ऐसे ही राजा, नेता का मतलब राजा ही होता है आज के समय पुराने समय में राजा हुआ करते थे तो राजा की बात में करन तो वही राजा सफल हो, सक्सेस होता था, उसी को यह जंता प्रजा प्यार करती थी प्रान उसे भी ज़्यादा और उसी की राज में देवता भी प्रसन्न होते थे और गट्टी भी प्रसन्न होते थे ठीक उसी तरीके से दोस्तों सक्षमता जीवर में बना देता है बहुत सारी अबिलेटीज लाइफ में देता है जिसके कारण राओ की मादशा में नहीं तो कोई बात नहीं अगली दशा में व्यक्ति knowledgeable तो हो जाता है और वही knowledge उसका एक दिन success बनता है, progress बनता है तो सक्षम ता ये दूसरा मिर को बहुत बड़ा गुण लगा जो की सक्षम हर एक व्यक्ति को बना देता है अब वो व्यक्ति इतना होता है अब आप खुदी एक छोटी सी बात है हमारे बच्चे होते हैं या किसी के छोटे बच्चे हैं जब वो पहले पहले बाहर जाते हैं तो घर से बाहर निकलते हैं तो कितना माबापों को यहाँ हाट में कितना 24 गंटे यू यू करता रहता है कहीं गिर ना जाएं, कहीं कोई बुरा आदमी ना मिल जाएं, कहीं किसी की बातों में ना आ जाएं कहीं गाड़ी में उतरते चड़ते, कहीं तरह की टेंशन, कहीं तरह की ख्याल दिमाग में चलते रहते है लेकिन वही बच्चे जब घूमते जाते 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 एक दिन थोड़ा सा प्रोड हो जाते है और सारी knowledge उनको जाती है तब माबाब उतना नहीं डरते बाद थोड़ी सी फिकरीद करते है लेकिन उनको पता लग जाता कि हमारा बच्चा अब बहुत ज़्यादा sharp mind हो गया है हाथ चीज को जानता है वो जानता है कि साबने वाला बोल रहा है तो उसके जबाब क्या देना है उसके जीवन में आप आज स्थिरता आगे क्योंकि जब तर स्थिरता थी तो knowledge कम था हाला कि सब कुछ रहा होगा लेकिन knowledge कम था लेकिन जब आज स्थिरता बनी अब रोज office जा रहा है रोज market जा रहा है रोज सबजी लेने जा रहा है रोज डाल लेने जा रहा है कई तरह के काम होते हैं जीवन में तो अब सारी चलक ही आ गई कहां क्या काम करना है तो अब उसके बारे में सोचना और फिकर करना माबाबों के लिए काम हो जाता है ठीक वही है सक्षम बना दिया है न माबब ने यह दुनिया ने सक्षम बना दिया पता लग गया तो वही सक्षमता राहू का दूतरा सबसे बहतर बड़ा गुण है जो हर किसी को देगा राहू शुब हो, अशुब हो अब तीसरा एक बहुत बढ़िया और अच्छा गुण मैं आपको बताना चाहता हूँ और वो इस प्रकार से है कि राहू की यदि किसी के उपर खराब दशा चल रही देखो राहू अच्छा है दशा आएगी तो वो बहुत अच्छा फल देगा पर बहुत कम होते हैं दस प्रतिश्रत भी लोग नहीं होते हैं जिनके कुंडली में राहू की अच्छा होता है तो वो अपने अंतराल इत्यादिय में अच्छा ही दशा में अच्छा फल देता है तो जिनके राहू वीक है अग्रेसिव है प्रॉब्लम में डालने वाले हैं या प्रॉब्लम देख रहे हैं आप उनके कारण तो मेरे फ्रेंड लबली फ्रेंड इस सिचिशन में मैं यह कहना चाहूंगा और आपको पताना चाहूंगा कि राहू का एक बहुत अच्छा गुण है और वो तीसरा सबसे इन तीनों में से बहतर गुण है और वो गुण यह है कि राहू जिनके उपर जब आया और सपोस्ट वो राहू खराब था बहुत परेशान किया भटकाओ था बहुत कस्ट जीवर में मृत्य तुल्ले ब्यादियां देखी बहुत नुकसान भी जेला बिजनस में लॉस होगा बहुत सारी प्रॉब्म देखी लेकिन राहू का यह गुण है कि जितना वो आपका बरबाद करके जाता है उत्राई मित्रों वो अपने उतरती दशा में वापिस करके जाता है कुछ ना कुछ ऐसा क्रेटिविटी कर देगा कुछ ना कुछ ऐसा समा बांदेगा कुछ ना कुछ ऐसा घटेगा जिसके कारण जो है जैसे कि किसी बिजनस को खराब किया तो उस बिजनस को रास्ते पे लगा के निकल जाएगा यानि कि अच्छी जगा मोड करके जहां से आपको फ्यूचर में प्रोग्रिस मिल लिए है अच्छी प्रोग्रिस मिल लिए है ऐसी जगा मोड कि चले जाएगा आपको या जीवन में कोई रिस्ता ऐसा था जो बटकाओ के कारण अलग हो गया अब उसके मिलने के चांसे हो जाते हैं शादी ब्याद जैसे मामलों में अगर उसने घर खराब किया तो अब दुबार से बसाने की कगार पर पहुँचा देता है इसी प्रकार से हर एक प्रॉब्लम का सोलूशन निकाल देता है और बहुत अच्छा गुण देता है तो यह थे तीन प्रकार के गुण अवस्री उमीद है आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर हमारे कमेंट सेक्षिर में लिखिए ग anx तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के जरी है तब तक के लिए जैस्री कृष्णा